अगर आप लेटेस्ट स्मार्टफोन यूजर हैं तो आपने e-SIM के बारे में ज़रूर सुना होगा। हो सकता है आने वाले दिनों में आपको अधिकतर फ़ोन में सिर्फ e-SIM का ही ऑप्शन दिखाई दे। ऐसे में आपको इसके बारे में जान लेना चाहिए। e-SIM एक वर्चुअल सिम है जिसे फिजिकल सिम की तरह फ़ोन में नहीं डालना पड़ता, मगर इसमें आपको सिम कार्ड जैसे सभी फीचर्स मिलते हैं। e-SIM के बहुत सारे फायदे हैं। ऑपरेटर बदलने पर आपको सिम कार्ड बदलने की ज़रूरत नहीं पड़ती और इससे मोबाइल नेटवर्क स्विच करना भी बहुत आसान हो जाता है। इसका मतलब अगर किसी नेटवर्क पर सिग्नल की दिक्कत है तो आप उसे तुरंत स्विच कर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि e-SIM को एक्टिवेट कैसे करें। आम सिम कार्ड की तरह ही इसके लिए आपको नेटवर्क ऑपरेटर के स्टोर पर जाकर कोई भी वैध पहचान पत्र और फोटो देनी होगी, जिसके बाद आप मौजूदा सिम कार्ड को इस सिम कार्ड में बदल पाएंगे। अगर आप घर बैठे e-SIM को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो गेट e-SIM लिखकर स्पेस देकर बत्तीस डिजिट का ई I D space पंद्रह डिजिट का I am I number देकर वन नाइन नाइन पर भेज सकते हैं।